हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को नमस्ते मेरी तरफ से। और ये है surwari ka saag, बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। ये दो गांठ आया हुआ था, तो मैं तो टाइम बहुत ही कम था, आज मैं झटपट से इसको बनाने वाली थी। तो मैंने क्या किया कि इसी तरह दोनों गांठ को खोल ली और एक एक करके ऐसे इकट्ठा कर लेंगे। इसमें घास वास देख लेंगे, अलग पत्ते भी कहीं कहीं रह जाते हैं इस saag में, तो उसको भी अलग कर लेंगे। तो इसी तरह मैंने सभी को देख लिया है और इसको बारीक बारीक हम चाकू की सहायता से चॉप कर लेंगे। ये saag अक्सर बारिश के मौसम में ही मिलता है और बहुत ही हेल्दीयस होता है। और ये अपने आप अरहर के खेत में निकल जाता है और इसको उगाने के लिए किसी प्रकार का कोई मेहनत नहीं करना पड़ता है, तो इसी समय ही निकल के आ जाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के पास एक vegrecipe क्यों ना शेयर कर दूं, बहुत ही हेल्दीयस होता है। तो हर मौसम के हिसाब से हर सब्जियां बनी हुई हैं, तो ये जो saag है ये भी उसी तरह से है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनता है। जैसे अदर saag बनाए जाते हैं उसी तरह ये भी बनता है। तो मैंने हरी मिर्च काट चॉप कर ली है और लहसुन की कलियां और जीरा ले लिया है। इसको सरसों के तेल में तड़के दे देंगे, आप चाहें तो घी में भी कर सकते हैं। तेल थोड़ा गर्म हो गया है तो उसमें साबुत जीरा मैंने डाल दी है, खड़े वाले जीरा, और लहसुन की कली, हरी मिर्च डाल दी है। तो इसको भून लेंगे थोड़ी देर, उसके बाद saag को इसमें कर लेंगे। saag को मैंने काट के तीन चार पानी से अच्छे से धो ली थी, थोड़ी भी धूल माटी उसमें नहीं है। और उसके पानी को जो जालीदार वाली टोकरी होती है उसमें छान कर रख दी थी, तो थोड़ी भी पानी नहीं थी। तो सभी saag को इसमें डाल देंगे, बहुत ही जल्दी बन जाता है, इसमें ज़्यादा चीज़ें मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे और कुछ मसाले इसमें नहीं डालेंगे। तो इसको अब पैक कर देते हैं। देखिए बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। और इस तरह इसको ढक देते हैं। अभी ये बहुत ही कम हो जाएगा, इसमें टाइम नहीं लगेगा, लगेगा कितना सारा आ रहा है और कितना हो गया है। तो ये ऐसे गल गया है, तो इसको कलछी की सहायता से इसको ऐसे प्रेस कर करके इसको बारीक कर लेंगे एकदम चटनी की तरह। और इसमें एक चम्मच मैंने देसी घी डाल दी है, इसके स्वाद और भी इनहेंस हो जाएंगे और ये बहुत ही फ़ायदेमंद भी हो जाएंगे, बहुत ही अच्छे से टेस्टी लगते हैं। आप इसको दाल चावल के साथ ज़रूर बनाइए। तो देखिए बहुत ही टेस्टी ये बने हुए हैं। तो इस मौसम में मिल रहा है तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग के पास शेयर कर दूं। अभी ये तैयार है, गैस मैंने बंद कर दी है, चारों तरफ से इसके थोड़े भी पानी नहीं है, सभी सूख गए हैं। और इधर मैंने थाली तैयार कर दी है, चावल, दाल, रोटी, कुछ सैलेड और वो saag. एंजॉय करिए। Bye bye, have a nice day.